Karnataka के Vijaypur से हैरान करने वाली एक तस्वीर सामने आई। वहां कोरोना मरीजों में बढ़ोतरी के बाद सब्जी मंडी बंद कराने से नाराज एक किसान ने अपनी सब्जियां सड़क पर फेंक दी, जो सरकार के इस फैसले से बेहद आग बबूला दिखा और उसने इसी गुस्से में अपने झोले से पत्तेदार सब्जी की कुछ गड्डियां हवा में उछाली, जबकि कुछ गड्डियां उसने सड़क पर फेंक दी। इस किसान की नाराजगी को देखकर वहां से गुजर रहा हर शख्स हैरान रह गया, मगर किसी ने भी उसे रोकने की कोशिश नहीं की। देखते ही देखते उसने अपने झोले में रखी सारी सब्जियां सड़क पर फेंक दी। इसके बाद उसने अपना झोला भी वहीं फेंक दिया और फिर सड़क किनारे खड़े लोगों से चीख चीख कर अपनी बेबसी के बारे में बताने लगा। इस तरह सड़क पर सब्जियों को बिखरा देखकर वहां से गुजर रहे कुछ मोटरसाइकिल सवार पल भर के लिए रुके और फिर वो लोग भी अपनी मंजिल की ओर बढ़ गए। सौ बात की एक बात यह कि Karnataka के बीजापुर का ही नाम अब Vijaypur है और महाराष्ट्र के सांगली और शोलापुर की सीमा से जुड़े Vijaypur में तीन चौथाई से ज्यादा लोगों की आमदनी खेतीबाड़ी से ही होती है। लेकिन अभी वहां कोरोना की वजह से वीकेंड यानी शनिवार और रविवार को कर्फ्यू लगा दिया गया है, जिसकी वजह से Vijaypur की सब्जी मंडी भी बंद थी, जिससे नाराज होकर एक किसान ने अपनी उपज सड़क पर फेंकना शुरू कर दिया।